जब पशुओं को मिलेगा प्यार और मिल्को मोर पशु आहार, तो दूध बढ़ेगा, मुनाफा बढ़ेगा।
मिल्को मोर पशु आहार।
कोलकाता में ट्रेनी महिला डॉक्टर के साथ हुई दुष्कर्म के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई हुई और इस मामले पर कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया। कोर्ट ने इस मामले पर राज्य सरकार, पुलिस और अस्पताल प्रशासन से कड़े सवाल पूछे। ये अप्राकृतिक मौत का मामला है। सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि आखिर प्रिंसिपल क्या कर रहे थे। कोर्ट ने पूछा कि पुलिस ने क्राइम सीन को प्रोटेक्ट क्यों नहीं किया, एफ I R दर्ज करने में देरी क्यों हुई। वहीं कोर्ट ने कहा कि आर जी कर अस्पताल में डॉक्टरों की चल रहे विरोध प्रदर्शन को जबरदस्ती बंद ना कराया जाए। कोर्ट ने कहा कि ये सिर्फ एक मर्डर का मामला नहीं है। कोर्ट ने डॉक्टरों की सुरक्षा की भी चिंता जताई। वहीं सोशल मीडिया पर पीड़िता की पहचान उजागर करने पर कोर्ट ने चिंता जाहिर की है। सी जे आई ने पूछा कि क्या ये सच है कि पीड़ित परिवार को बॉडी नहीं देखने दी गई। इस पर पश्चिम बंगाल सरकार के वकील ने कहा कि ऐसे आरोप सही हैं। कोर्ट ने पूछा कि अभिभावक को बॉडी सौंपने के साढ़े तीन घंटे के बाद एफ I R क्यों किया गया। कोर्ट ने इस घटना पर राज्य सरकार की कार्रवाई पर भी सवाल खड़े कर दिए। कोर्ट ने सुनवाई के दौरान कई सख्त सवाल पूछे हैं। कोर्ट ने पूछा कि पीड़िता की पहचान उजागर कैसे हुई, जब सात हजार लोग अस्पताल में घुसे तब पुलिस वहां क्या कर रही थी। हम सी बी आई से गुरुवार तक स्टेटस रिपोर्ट चाहते हैं और एक नेशनल टास्क फोर्स बनाने जा रहे हैं। सूत्रों के अनुसार पूर्व प्रिंसिपल गलत जानकारी दे रहे हैं, उनके बयान में विसंगतियां पाई गई है। वहीं बंगाल के राज्यपाल सी वी आनंद बोस राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात के लिए दिल्ली पहुंच गए हैं। जानकारी के मुताबिक राज्यपाल बोस गृहमंत्री अमित शाह और स्वास्थ्य मंत्री जे पी नड्डा से भी मुलाकात करेंगे। सोमवार को राज्यपाल ने बंगाल की कानून व्यवस्था पर चिंता जाहिर की थी। उन्होंने राजभवन में महिला नेताओं और डॉक्टरों से मुलाकात भी की है। राज्यपाल ने कहा कि बंगाल महिलाओं के लिए सुरक्षित जगह नहीं है। मौजूदा सरकार ने राज्य को महिलाओं के लिए असुरक्षित बना दिया है।